दो चीजे मुझे लगती हैं, एक, आर्टिफिशल इंट्रिजेंस के कारण, और उसमें भी, डीप फेक के कारण जो एक नया संकट आ रहा है, भारत का बहुत बड़ा वर्ग ऐसा है कि उसके पास, वरिफिकेशन के लिए, या ऑथेंटिफिय करने के लिए, कोई उसके पास पैरलल व्यवस्ता नहीं है, और बाइन लार्च, आज़ादिक की लड़ाई से लेकर के, भारत में जिस भी चीज़े से मिडिया सब्द जुड़ता है, उसकी एक इज़त है, जैसे कोई भी वेक्ति हो, गेरुए कपड़े है, तो हमारी हाँ, एक स्वाब है, वो इसके विरासत में इज़त मिल जाती है, उसको, वैसा मिडिया को भी है, एक विरासत का लाब उसको मिलता है, और उसके कान डिप फेक हो, तो भी वो भरोसा कर लेता है, है यार, ऐसे थोड़ा आया हो गया, कुत्त हो गया, और ये बहुत बड़े संकट की तरफ जाएगा सबाजु, और शायद वो असंतोष की आग भी बहुत तेजी से फैला सकता है, समाज जीवन की ववस्ताओं को, और ये बहुत मुश्किल काम होता है, बहुत मुश्किल काम होता है, मालीजे कहीं कोई एक गलत चीज ने कुछ नई समस्या पैदा कर दी, अगर सरकार को वहाँ पहुँचना है, तो डिस्टन्स भी तो म समय मेटर ही नहीं करता है, फुरण पहुंच जाता है, अगर लोगों को एजुकेट कर सकते हम, हमारे कारिकमों के दारा, कि आकिर है क्या, आर्टिफिशनल इंटलिजेंस कैसे काम कर रहा है, डिप ने क्या कर सकता है, और कितना बड़ा संकट पैदा कर सकता है, और उसमें जो चाहें वो बना सकते हैं जी मैंने अभी एक वीडियो देखा जिसमें मैं गर्वे गा रहा हूं और मैं खुद भी देख रहा है क्या बढ़िया बढ़ा है जबकि मैं स्कूल एज के बाद कभी मौका नहीं मिला मुझे मैं स्कूल में बहुत अच्छा खेलता था गर्वे बहुत ही अच्छा खेलता था लेकिन बाद में कभी मौका नहीं मिला लेकिन अभी जैसे आज ही मनाया हूँ ऐसा वीडियो यह आर्टिफिशन और जो मुझे प्यार करते हैं वो भी इसको फ़रवर कर रहे हैं। मैं औरों का उधान देना नहीं चाहता हूं ते लिए मैंने दिया नहीं मैंने अपना ही दिया लेकिन एक चिंता का भी शैचित। और हम और आटिफिशनल इंटेलिजनस हम जैसे सुसाइटी जो बिपिताओं से भरी है ज़ा पहले मुवी आते थे एकाथ कहावत उस मुवी में आ जाए आते शी चले जाती नहीं आज एकाथ कहावत आ जाए तो पूरी मुवी चलना बंद हो जा मुश्किल हो जाता है कि तु तुम जवाब दो तुमने क्या किया यह हाल है ऐसे मैं आप कि इस सास्त्र को तो समझाने से तो कोई लाप बहुत जाता नहीं है लेकिन उसके प्रभाव क्या हो रहे हैं उदाणों के साथ तो कोई भी बैसे मुझे जब इस विशे को आगे बढ़ाने वेक्ती चैट जीपीटी के लोग मिले थे तो मैंनों को कहा था से मुझे एक पीनाड़ तुमारी मि Geschichte लेकिन लिखा हुआ रहता है ये हेल्थ के य созд लिखा हुआ था था हरो तो मैंनों कि तुम्हारा जो बेकर अड़ी चैक पिक्रता आप्यूक करता है तो वहाँ एक भी आना चाहिए सब्सकर कि फिर उसको देखें आनन करें जो करना है करें लेकिन उसको आना चाहिए उन्हों का साब मुझे भी बड़ी चिंता है कि यह मैंने करतू दिया लेकिन कैसे रुकेगा तो एक बड़ा चिंता का विश्य है